आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि snapchat account को permanently delete kaise kare. तो हाँ गाइज, आप बहुत ही आसानी तरीका से अपने snapchat account को डिलीट कर सकते हैं अगर ये वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हैं तो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो गाइज अगर ये वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको किसी दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी गाइज। तो गाइज ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं गाइज। फर्स्ट आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पे snapchat को ओपन कर लेना। फिर गाइज आपके सामने यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाता है गाइज, तो आपको यहाँ पे कॉर्नर में लेफ्ट साइड में एक प्रोफाइल का आइकन बना हुआ, सिंपल उस पर क्लिक कर लेना। फिर गाइज आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा, तो आपको यहाँ पे राइट साइड में सेटिंग का आइकन बना हुआ कॉर्नर में, सिंपल उस पर क्लिक कर लेना। फिर गाइज आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा गाइज, तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे गाइज, तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना, आपको थोड़ा सा गाइज आपको नीचे में स्क्रॉल डाउन करना है। फिर गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा I need help, simple उस पर क्लिक कर लेना। क्या करना हम लोग को यहाँ पे I need help पे सिंपल क्लिक कर लेना। फिर गाइज यहाँ पे लोडिंग लेगा गाइज, तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना। फिर गाइज आपके सामने न्यू पेज ओपन होकर आएगा, तो गाइज आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना थोड़ा सा गाइज। फिर गाइज आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिलेंगे गाइज, तो आपको यहाँ पे दूसरे नंबर वाले ऑप्शन पे सिंपल क्लिक कर लेना, जो लिखा हुआ मैनेजिंग my account. क्या करना हम लोग को यहाँ पे मैनेजिंग my account पे सिंपल क्लिक कर लेना, जो हमारा सेकंड में है गाइज। फिर गाइज यहाँ पर भी आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको यहाँ पे दूसरे नंबर वाले ऑप्शन पे सिंपल क्लिक कर लेना, जो लिखा हुआ डिलीट और रीएक्टिवेट my account. तो आपको यहाँ पे डिलीट और रीएक्टिवेट my account पे सिंपल क्लिक कर लेना। फिर गाइज आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा, तो यहाँ पे लिखा हुआ डिलीट और रीएक्टिवेट my account के नीचे दो ऑप्शन मिलते हैं गाइज, तो आपको यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे सिंपल क्लिक कर लेना, जो लिखा हुआ how do I delete my Snapchat account, क्योंकि हम लोग को snapchat account को डिलीट करना है ना गाइस, तो इसके लिए आपको क्या करना है, how do I delete my Snapchat account, simple उस पर क्लिक कर लेना। फिर गाइज यहाँ पे लोडिंग लेगा गाइस, तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। गाइज आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा, तो आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। फिर गाइज आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा अकाउंट्स पोर्टल, तो सिंपल उस पर आपको क्लिक कर लेना। क्या करना है हम लोग को यहाँ पे अकाउंट पोर्टल का ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है सिंपल उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे क्लिक करेंगे गाइज यहाँ पे लोडिंग लेगा, थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। फिर आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा, तो आपको यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे गाइस। आपको नीचे आ जाना है स्क्रॉल डाउन करके। अभी हमारा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ तो वीडियो को स्किप नहीं करना है गाइस। तो गाइस यहाँ पे सबसे लास्ट में देख सकते हैं लिखा हुआ है डिलीट my account, सबसे लास्ट में सिंपल उस पर क्लिक कर लेना आपको डिलीट my account पे। फिर गाइस लोडिंग लेगा गाइस। फिर आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा, तो आप नीचे में देख सकते हैं आपका यूजर नेम ऑलरेडी आ जाएगा, सिर्फ आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड को डालना है। तो गाइस पासवर्ड डालने से पहले गाइस आपको यहाँ पे एक बात मैं बता दूं गाइस, गाइस यहाँ पे लिखा हुआ है गाइस अगर आप पढ़ लेते तो बहुत ही अच्छी तरीका से आपको समझ में आ जाएगा, फिर भी मैं बता देता हूँ।
यहाँ पे गाइज लिखा हुआ है थर्टी डेज के बाद गाइज आपका अकाउंट जो permanently डिलीट होगा। उससे पहले गाइज आपका अकाउंट जो डीएक्टिवेट होगा। डीएक्टिवेट का मतलब है गाइज कि अपने अकाउंट को आप लॉगिन करके रिकवर कर सकते हैं। थर्टी डेज से पहले गाइज आप अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं लॉगिन करके। डाल लेना गाइज, यहाँ पे अपना पासवर्ड को डाल लेना। पासवर्ड डालने के बाद गाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपल उस पर क्लिक कर लेना। जैसे आप कंटिन्यू पर सिंपल क्लिक करेंगे तो गाइज आपका अकाउंट जो डीएक्टिवेट होगा। तो गाइज अभी मैं अपने अकाउंट को डिलीट नहीं करना चाहता हूँ, आप यहाँ पे अपना पासवर्ड को डाल लेना। फिर गाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे सिंपल क्लिक कर लेना, तो गाइज आपका अकाउंट जो डिलीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया। तो इस वीडियो को एक लाइक करें, एक प्यारा सा कमेंट करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे दबाना ना भूलें, क्योंकि आने वाली इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले आप तक आए। तो गाइज चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।